Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे OINTMENT के बारे में। OINTMENT की जो SEMISOLID DOSAGE FORM कहे जाते हैं तो उनके बारे में हम जानेंगे डिटेल में कि उसके यूज़ वगैरह क्या होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है और आइडियल OINTMENT के अंदर क्या प्रॉपर्टीज़ वगैरह होनी चाहिए, उसके क्या लाक्षणिकता होनी चाहिए, तो वो सब सीखेंगे हम ये वीडियो लेक्चर के अंदर डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं Android application, Google Play Store पर से आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए डोजेस फॉर्म्स के बारे में कि टोटल हमारे पास तीन टाइप के डोजेस फॉर्म होते हैं। एक होते हैं सॉलिड, कि जैसे आप ये टैबलेट्स यूज़ करते हैं, कैप्सूल, फिर पाउडर डोजेस फॉर्म वगैरह होते हैं, तो उसको हम कहते हैं सॉलिड। फिर सेकंड जो लिक्विड डोजेस फॉर्म, कि जैसे आप डेटॉल का ये एंटीसेप्टिक लिक्विड यूज़ करते हैं, या फिर जो सिरप वगैरह होते हैं कि सिरप, इमल्सन, सस्पेंशन वगैरह को हम कहते हैं लिक्विड डोजेस फॉर्म। और तीसरा जो डोजेस फॉर्म है हमारा वो है सेमी सॉलिड की, जो ना प्रॉपर सॉलिड है ना प्रॉपर लिक्विड है, उन दोनों के इंटरमीडिएट कंडीशन में है, that is a semi solid. तो SEMISOLID DOSAGE FORM ऐसे होते हैं कि जो यूजुअली एक्सटर्नल प्रिपरेशन के तौर पे यूज़ किया जाता है कि आप ये कि समझो कि ये जो वैसलीन का जो ये आप OINTMENT देख रहे हैं तो वो आपके स्किन के आउटर लेयर्स के ऊपर अप्लाई करेंगे, जो यूजुअली एक्सटर्नल प्रिपरेशंस के तौर पे यूज़ होते हैं। तो SEMISOLID DOSAGE FORM जो है वो ऐसे प्रोडक्ट है कि यूजुअली उनकी थेरापेटिक इफेक्ट होती है, प्रोटेक्टिव इफेक्ट होती है, as well as cosmetic effect के तौर पे वो यूज़ किए जाते हैं और स्पेशली स्किन के एक्सटर्नल लेयर्स के ऊपर उनको जो है वो लगाया जाता है कि चाहे आप जेल यूज़ करते हैं, पेस्ट यूज़ करते हैं, OINTMENT या फिर क्रीम, तो ये सब SEMISOLID DOSAGE FORM है। डर्मेटोलॉजिकल प्रोडक्ट भी उनको कहा जाता है कि आपकी जो स्किन है कि जिसको हम डर्मा कहते हैं, तो डर्मेटोलॉजिकल प्रोडक्ट्स मतलब कि जितने भी सेमी सॉलिड है वो यूजुअली डर्मेटोलॉजिकल प्रोडक्ट जो है वो हम उनको कह सकते हैं और ये जो स्किन के ऊपर अप्लाई किए जाते हैं। So in pharmaceutical preparations for treatment of condition such as rashes, कि आपकी स्किन ऊपर समझे कि आपको रैशेस होते हैं, स्किन के ऊपर कोई इरिटेशंस हो रहे हैं, स्किन स्टिंग्स हो चुकी है, साथों साथ कोई फंगल इन्फेक्शन है, तो ये वगैरह को ट्रीट करने के लिए हम अलग अलग SEMISOLID DOSAGE FORM prepare करते हैं and are normally supplied in the form of cream और ointment as this provide an effective means delivering the active ingredient directly to the required एरिया के। जैसे यहाँ पे हमने जो मार्क किया है कि वो समझो कि रिक्वायर एरिया था, तो डायरेक्टली आप जो है वो रिक्वायर एरिया पे ही ये मेडिकेशंस को अप्लाई करते कि जो मेडिकेटेड OINTMENT वगैरह है, मेडिकेटेड क्रीम है, तो डायरेक्टली जो है वो आप अफेक्टेड एरिया के ऊपर उसको अप्लाई करेंगे। तो ये है SEMISOLID DOSAGE FORM. तो उसमें हमें आज डिटेल में सीखना है OINTMENTS के बारे में। तो OINTMENT क्या है? तो ointment are a soft semi solid preparation meant for external application to the skin और म्यूकस मेम्ब्रेन। कि यहाँ पे देखो जो OINTMENT होती है, समझो कि ये वाले कंटेनर के अंदर OINTMENT है, तो इसको समझो कि मैं वॉच ग्लास के अंदर निकालता हूँ कि ये वाला आप देख सकते हैं वॉच ग्लास। तो वॉच ग्लास के अंदर आप देखो तो इस टाइप के ये कंसिस्टेंसी आपको देखने को मिलेगी OINTMENT की, मतलब कि ये सेमी सॉलिड है, सेमी सॉलिड प्रिपरेशन है और इसको जो है वो आप आपके स्किन के लेयर्स के ऊपर जो है वो अप्लाई करेंगे कि जो एक्सटर्नल लेयर है हमारे स्किन का, वहाँ पे एक्सटर्नल प्रिपरेशंस के तौर पे हम उसको यूज़ करते हैं। और ये काफ़ी सॉफ्ट होता है, देखो उसकी कंसिस्टेंसी आप चेक कर सकते हैं कि काफ़ी सॉफ्ट रहता है ये semi solid dosage form ointment. They usually contain the medicament which is either dissolved or suspended in the suitable base ingredient like petroleum jelly type of base के। जैसे ये सॉफ्ट सेमी सॉलिड बेस है कि लाइक ये पेट्रोलियम जेली है, तो ये पेट्रोलियम जेली के अंदर आपकी जो ड्रग है, आपका जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है, इसके अंदर मिक्स किया जा सकता है। कि जैसे आप ये देख सकते हैं कि ये प्लेन OINTMENT है कि जिसके अंदर कोई भी टाइप का मेडिकेशंस वगैरह ऐड नहीं किया, बट समझो कि इसके अंदर मैं ऐड कर देता हूँ कोई एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट या फिर कोई ड्रग को हम उसके अंदर ऐड करते हैं। सो ड्रग की जिसको हम मेडिकामेंट्स कहते हैं, मेडिकामेंट ऐड करने के बाद ये OINTMENTS जो है वो मेडिकेटेड OINTMENT के अंदर कन्वर्ट होगा। सो OINTMENTS आर ए ग्रीसी और ऑयली सेमी सॉलिड प्रिपरेशंस। ये देखो आप जो OINTMENT देख रहे हैं तो काफ़ी ग्रीसी होता है, काफ़ी ऑयली प्रिपरेशंस होते हैं ये। तो ग्रीसी और oily semi solid preparations usually medicated, खासकर ये मेडिकेटेड होते हैं, that can be applied externally to the skin in order to healing, soothe और प्रोटेक्टेड। कि जब आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करनी है, हीलिंग करवाना है और साथों साथ सूदिंग इफेक्ट समझो कि स्किन के ऊपर प्रोवाइड करनी है, तो उसके लिए ये हम OINTMENT वगैरह को यूज़ करते हैं। It is a viscous semi solid preparation use topically on a variety of body surface. कि जैसे आप ये OINTMENT देख रहे थे, ये आपके बॉडी सरफेसेस के ऊपर आप अप्लाई करेंगे कि आप स्किन के ऊपर अप्लाई करेंगे कि समझो कि कोई जगह पे आपको इंजरी हुई है तो वहाँ पे स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए, हीलिंग के लिए भी आप OINTMENT वगैरह यूज़ करेंगे।
सूदिंग एक्शन प्रोवाइड करने के लिए भी OINTMENT वगैरह को यूज़ करेंगे। और विस्कस सेमी सॉलिड, सेमी सॉलिड में भी जो विस्कस सेमी सॉलिड कहे जाते हैं कि जिसको आसानी से आप जो है वो स्प्रेड कर सकें। सेमी सॉलिड तो है बट समझो कि आपने ये फिंगर के ऊपर ये OINTMENT लिया है तो उसको फिर आसानी से आपके जो स्किन के ऊपर आप जो है वो स्प्रेड कर पाओ, कि इजीली जो है वो स्प्रेड हो जाए, मतलब कि उसकी स्प्रेडेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए। तो ये एक, एक प्रॉपर्टी हम कह सकते हैं OINTMENT की। फिर जो देखें तो drugs ingredient can be dissolve, emulsified और suspend in an ointment base की जो OINTMENT का आप बेस लेते हैं उसके अंदर कि लाइक आपने इस तरह से कोई बीकर के अंदर या फिर चाइना डिश से समझो कि मैं कहता हूँ किस तरह से कोई चाइना डिश आपने ली है। अब ये चाइना डिश के अंदर आपके ये जो बेस है उसके अच्छे से प्रॉपर वे करने के बाद आपने उसके अंदर उसको ऐड कर दिया है। अब क्या करेंगे आप, इसके अंदर मिक्स करेंगे आपकी ड्रग को, mix the active pharmaceutical ingredient. तो जैसे ये आपका एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट हम उसके अंदर मिक्स करेंगे तो अब ये जो कन्वर्ट हो जाएगा मेडिकेटेड OINTMENT के अंदर, कि जो OINTMENT बेस प्लस एपीआई और दोनों का मिक्सचर से तैयार हो गया आपका मेडिकेटेड OINTMENT के आपने जिस टाइप की मेडिकेशन ऐड की होगी उस टाइप की वो अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देगा। कि लाइक समझो कि आपने पेन किलर वाला कोई डाइक्लोफेनेक मेडिसिन उसके साथ मिक्स किया है तो आपका जो OINTMENT बनेगा वो डाइक्लोफेनेक का OINTMENT होगा, तो वो पेन किलर के तौर पर काम करेगा। कोई एंटीसेप्टिक मेडिकेशंस मिक्स की है तो एंटीसेप्टिक OINTMENT बनेगा। तो जिस टाइप का एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट होता है उस टाइप की अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं ये OINTMENT. तो लेटिन के अंदर OINTMENT को अंगेंटम जो है उसको कहा जाता है लेटिन्स के अंदर। तो ये खास याद रखिए, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के अंदर बहुत बार पूछा जाता है कि what is the Latin term for ointment. तो OINTMENT के लिए जो लेटिन के अंदर जो टर्म है that is a unguentum. So Latin ungere that means a anoint with oil, कि जो ऑयल के साथ जो कंबाइन हुआ कोई मटेरियल, कि जिससे ऑयल जैसे हम जानते हैं कि लिक्विड है और उसके अंदर प्रॉपर प्रिपरेशंस करके आप ऑयल में से सेमी सॉलिड मास जो तैयार करते हैं that means a OINTMENT. तो लेटिन उसका टर्म है अंगेंटम, वो खास आप याद रखिए। और ये देखो और कुछ मार्केटेड फॉर्मुलेशंस में भी अंगेंटम जो है वो लिखा होता है और इसके ऊपर लिखा है कि for dry and sensitive skin की, जिसकी स्किन ड्राई होती है, सेंसिटिव होती है, वो डायरेक्टली उसको जो है वो अप्लाई कर सकते हैं।
तो अब जानिए OINTMENTS के बारे में। तो ointment are semi solid preparation for application to the skin और म्यूकोसा। तो अब यहाँ तक आपने जो सीखा उससे आपका कॉन्सेप्ट यह क्लियर हो गया कि OINTMENTS जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल प्रिपरेशंस के लिए ही यूज़ किए जाते हैं और उनको आपके स्किन के लेयर्स के ऊपर अप्लाई किया जाता है। The ointment bases are almost always anhydrous and generally contain one or more medicaments in suspension और सॉल्यूशन और इन ए ऑइंटमेंट बेस। के समझो कि आपने और वाइट फील्ड ऑइंटमेंट आपको बनाना है, तो ये वाइट फील्ड ऑइंटमेंट के अंदर सबसे पहले तो क्या रहेगा, एक प्रॉपर बेस रहेगा कि जो इमल्सिफाइंग बेस आप ले रहे हैं that is a 91 ग्राम। तो क्या हुआ कि आप जो ये प्रिपरेशंस बना रहे हैं ऑइंटमेंट, तो उसके अंदर एक ज़रूरी है प्रॉपर बेस की। तो बेस के तौर पे आपने ले लिया ये इमल्सिफाइंग ऑइंटमेंट बेस की, जिसकी क्वांटिटी है 91 ग्राम। अब ये बेस के अंदर आप क्या करोगे, आपके जो मेडिकामेंट्स है उसको अच्छे से डिज़ोल्व कराओगे या फिर उसके अंदर जो है वो अच्छे से मिक्स कर दोगे। कि जैसे कि आपके पास ये बेंजोइक एसिड का फाइन पाउडर है तो उसकी क्वांटिटी 6 ग्राम है। फिर सैलिसिलिक एसिड का फाइन पाउडर है वो 3 ग्राम है, तो 6 और 3 ये टोटल 9 ग्राम जितना benzoic acid and salicylic acid आपके पास है और 91 ग्राम जितना ये इमल्सिफाइंग ऑइंटमेंट बेस। तो टोटल जो आपके प्रिपरेशन समझो कि आप बनाते हैं that is a 100 ग्राम। अब 100 ग्राम प्रिपरेशंस बना के उसकी अलग-अलग पैकिंग आप कर सकते हैं कि जैसे आप 10 ग्राम के पैकिंग के अंदर भी उसको फिल करके टोटल ऐसे 10 जितने ऑइंटमेंट की जो ट्यूब्स है वो आप बना सकते हैं। तो इस यहाँ पे क्या हुआ कि जो ये दोनों तो सॉलिड मटेरियल है कि आपको पता है कि बेंजोइक एसिड सॉलिड टाइप का होता है, सैलिसिलिक एसिड का पाउडर भी सॉलिड है और ऑइंटमेंट बेस कैसा है, सेमी सॉलिड है। तो यहाँ पे जो सेंटेंस है वो आप समझिए। तो ointment bases are all almost always anhydrous and generally contain one or more medicament. कि ये जो आपका ऑइंटमेंट बेस था उसके अंदर एक या एक से ज़्यादा, कि ये एक मेडिकामेंट हो गई बेंजोइक एसिड, दूसरी मेडिकामेंट हो गई ये सैलिसिलिक एसिड, और ये दोनों ने इमल्सिफाइंग बेस के अंदर अच्छे से मिक्स अप होके जो प्रिपरेशंस तैयार की उसको हम कहते हैं वाइट फील्ड ऑइंटमेंट, या फिर उसको कंपाउंड बेंजोइक एसिड का ऑइंटमेंट भी कहा जाता है as per the British pharmacopoeia. और इसके मार्केटेड फॉर्मुलेशंस भी आप देख सकते हैं कि बहुत सारे के बेंजोइक एसिड के एंड सैलिसिलिक एसिड के कॉम्बिनेशन में जो ऑइंटमेंट होता है उसको कहा जाता है वाइट फील्ड ऑइंटमेंट। और ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का एक सबसे बड़ा पॉइंट है कि वाइट फील्ड ऑइंटमेंट के अंदर कौन से इंग्रेडिएंट होते हैं, तो वो भी आपको यहाँ पे अच्छे से याद रखना है। फिर आगे समझते हैं OINTMENTS के अंदर तो solid content is less And drug is mix with the semi solid base, जैसे कि पेन रिलीफ बाम होते हैं, medicated ointment, povidone iodine ointment, mupirocin ointment and bacitracin ointment. तो यहाँ पे क्या लिख रहे हैं कि solid content is less, solid content काफ़ी कम होता है। कि उसका एग्जाम्पल आप देखो तो पोविडोन आयोडीन OINTMENT 10% लिखा है, उसका मतलब ये है कि 10 ग्राम जितना रहेगा आपका एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट और बाकी का 90 ग्राम जितना रहेगा आपका बेस। या फिर आपका 100 ग्राम बेस है तो उसके अंदर सिर्फ 10 ग्राम जितना है एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट प्रेजेंट है, कि जिसको हम कह सकते हैं कि 10%, कि 10 ग्राम इन 100 तो 10% जितना ही आपका एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, मतलब कि सॉलिड कंटेंट काफ़ी कम होता है, जबकि ड्रग जो है वो सॉलिड कंटेंट तो वो काफ़ी कम होता है कि जिसको मिक्स किया जाता है सेमी सॉलिड बेस के अंदर। कि जैसे हमने वाइट फील्ड OINTMENT के अंदर देखा तो सिर्फ 9 ग्राम जितना था salicylic acid and benzoic acid, जबकि 91 ग्राम था इमल्सिफाइंग OINTMENT बेस। तो इस तरह से 100 होता था। तो सॉलिड कंटेंट कितना था, सिर्फ 9 ग्राम जितना, और सेमी सॉलिड कंटेंट था 91 ग्राम जितना। सो सॉलिड कंटेंट काफ़ी कम होता है OINTMENT के अंदर, जबकि सेमी सॉलिड बेस की क्वांटिटी उसके अंदर ज़्यादा होती है। कि आप जो पेन रिलीफ बाम यूज़ करते हैं, लाइक आयोडेक्स यूज़ करते हैं, तो वो भी एक एग्जाम्पल है OINTMENT का। एज वेल एज ये जो हिमालय का समझो कि आप बाम यूज़ करते हैं तो वो भी एक OINTMENT ही है। झंडू बाम यूज़ करते हैं, अमृतांजन, बहुत सारे ऐसे बाम के ब्रांड्स अवेलेबल है, वो सभी को हम कह सकते हैं कि वो OINTMENT ही है। उसी तरह से आप देखो तो आपने बेसिट्रासिन का ये OINTMENT कई बार यूज़ किया होगा कि जो फर्स्ट एड के लिए कई बार यूज़ किया जाता है, एंटीबायोटिक है वो। फिर पोविडोन आयोडीन OINTMENT भी एंटीसेप्टिक के तौर पे यूज़ किया जाता है कि जब आपको फर्स्ट एड किट के अंदर इसको आप देख सकते हैं कि फर्स्ट एड किट के अंदर पोविडोन आयोडीन OINTMENT होता है कि जब किसी को इंजरी होती है, वाउंड होता है, तो जो ड्रेसिंग करते हैं आप, तो उस वक्त ये OINTMENTS यूज़ किए जाते हैं। तो ointment are a very greasy, कि जैसे आप यहाँ पे ये स्लाइड पे देख रहे हैं तो OINTMENT काफ़ी ग्रीसी होता है। कि जैसे आपने देखा होगा कि जब व्हीकल्स वगैरह के अंदर आपने ग्रीस जैसे प्रिपरेशंस को देखा होगा कि व्हीकल्स के अंदर भी ऑयलिंग करने के लिए ग्रीस वगैरह यूज़ किया जाता है कि लाइक व्हीकल के टायर वगैरह होते हैं, फिर अलग अलग अंदर जो मशीन्स मशीनरीज होती है वहाँ पे भी ये ऐसे मटेरियल ऐड किया जाता है। उसी तरह से OINTMENT भी ऐसे ग्रेसी मटेरियल ही है कि जैसे आप यहाँ पे आपके फिंगर के ऊपर लेते हैं तो इस टाइप का ग्रेसी बिहेवियर आपको देखने को मिलते हैं ये OINTMENT का, and produce a greasy layer on a skin layer. अब आप समझो कि आपके स्किन के ऊपर इसको अप्लाई करोगे तो ये कैसा लेयर छोड़ेगा, तो एक ग्रीस जैसा, ग्रेसी एज वेल एज दूसरे वर्ड में हम कहें तो एक ऑयली लेयर जो है वो छोड़ेगा ये ऑइंटमेंट आपके स्किन के लेयर्स के ऊपर। फिर बात करें तो they have a emollient and protective action. Emollient action देते हैं, मॉइस्चर प्रोवाइड करते हैं, प्रोटेक्टिव एक्शन प्रोवाइड करते हैं, and produce a oily greasy layer on the skin and prevent the moisture. कि समझो कि आपका ये स्किन का लेयर है और अंदर की ओर जो है वो मॉइस्चर है, कि स्किन के अंदर के लेयर के अंदर ये मॉइस्चर जो है वो प्रेजेंट है। अब समझो कि ये स्किन के जो आउटर लेयर है वहाँ से ये मॉइस्चर समझो कि बाहर चला जाता है, बट समझो कि आप अब OINTMENT अप्लाई करते तो OINTMENT क्या करेगा, एक पूरा एक लेयर इस तरह से तैयार कर देगा, जिसके कारण क्या होगा, ये जो मॉइस्चर है वो अब बाहर की ओर नहीं जाएगा। कि जब आप OINTMENT अप्लाई कर देते हैं उसके बाद ये मॉइस्चर जो है वो बाहर की ओर जो है वो जाने से क्या होगा, प्रिवेंट होगा, जिसके कारण प्रिवेंट करता है moisture of the skin. Because ये जो येलो कलर का जो आप ये लेयर देख रहे हैं उसको हम कहेंगे कि एक ग्रीसी लेयर तैयार कर दिया है आपके ये OINTMENT ने, जिसके कारण स्किन के अंदर की ओर रहा जो मॉइस्चर है वो स्किन के बाहर नहीं चला जाता, जिसके कारण देखो विंटर सीजन के अंदर हम ये वैसेलिन्स वगैरह को यूज़ करते हैं कि ये जो वैसेलिन्स जैसी जो प्रिपरेशन है, एज वेल एज जो स्किनोलिन करके ये जो विंटर केयर प्रिपरेशन है वो भी एक OINTMENT ही है, तो उसको जो है वो यूज़ किया जाता है आपके ड्राई स्किन्स वगैरह के ट्रीटमेंट के अंदर। तो ointment are directly apply on the skin and use for external use only. ये खास ध्यान रखिए कि OINTMENT जो है वो एक्सटर्नल प्रिपरेशंस में ही यूज़ होते हैं, उसको आपको इंटरनल जो लेयर्स होते हैं स्किन के वहाँ पे आप OINTMENT वगैरह को यूज़ नहीं करते। तो ये खास ध्यान रखना है फॉर एक्सटर्नल प्रिपरेशन ओनली, और उसके जो कंटेनर्स होते हैं उसके ऊपर ये लेबलिंग करना खास ज़रूरी है, external use only. Medicated ointment prepare for treatment for various skin related problem and skin disease की जो मेडिकेटेड OINTMENT होती है वो जो स्किन डिसीज वगैरह होती है, स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाते हैं। Winter care preparations for treatment of this dry skin, like ये जो है कि विंटर केयर जो आप देख रहे हैं तो वो आप ड्राई स्किन जो हो जाती है उसके ट्रीटमेंट में यूज़ करोगे, जबकि समझो कि आपको यहाँ पे स्किन के ऊपर हो रही है ईचिंग, तो ईचिंग के लिए जो OINTMENT होते हैं कि like salicylic acid, benzoic acid वाला आप यूज़ करते हैं, या फिर बीटेक्स का जो OINTMENT आता है वो यूज़ करते हैं, तो वो क्या करेगा कि जो अलग अलग स्किन डिसीज़ होती है, स्किन रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए मेडिकेटेड यूज़ किए जाएंगे, या फिर जो सिंपल OINTMENT की जिसके अंदर कोई मेडिकेशन ऐड नहीं किया, सिर्फ प्लेन पेट्रोलियम जेली ही है, तो वो आपकी ड्राई स्किन के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है।
कि जो आपका स्किन का जो मॉइस्चर है उसको प्रिवेंट करने का काम करेगा। फिर समझे तो उसके दूसरे कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हम समझे तो नॉट इजीली एब्जॉर्ब, काफ़ी लंबे समय तक आपके स्किन के लेयर्स के ऊपर रहता है ऑइंटमेंट, उसका एब्जॉर्प्शन जो है वो काफ़ी स्लो होता है। Stay long time on the skin, healing power उसका रहेगा low, more thick and viscous, वो काफ़ी थिक है और विस्कस रहता है। ट्रांसल्यूसेंट अपीयरेंस है and high concentration of oil in formulation की जो भी फॉर्मुलेशन उसके अंदर ऑयल कंटेंट ज़्यादा होता है। And lower spreadability and require rubbing to spread, कि उसकी स्प्रेडेबिलिटी लो होती है कंपेयर टू, अ, क्रीम, कि जो आप क्रीम्स यूज़ करते हैं उसके कंपेयर में इसकी स्प्रेडेबिलिटी कम होती है और आपको प्रॉपर रबिंग करना होता है टू स्प्रेड, कि जब आपको ऑइंटमेंट को या आप इस तरह से आपने फिंगर पे लिया है और स्किन के ऊपर स्प्रेड करना है तो आपको थोड़ा रबिंग करना पड़ेगा उसको स्प्रेड करने के लिए। जैसे आप कोई बाम वगैरह यूज़ करते हैं कि लाइक आप झंडू बाम यूज़ करते हैं या फिर अमृतांजन का कोई बाम यूज़ करते हैं, टाइगर बाम यूज़ करते हैं, आयोडेक्स यूज़ करते हैं, तो आपको जब वो लगाते हैं तो आपको काफ़ी रब करना पड़ता है स्प्रेड करने के लिए, बिकॉज उनकी स्प्रेडेबिलिटी कैसी होती है, लोअर। जबकि आप देखो कोई कोल्ड क्रीम आप लगा रहे हैं तो कोल्ड क्रीम काफ़ी आसानी से इजीली जो है वो स्प्रेड हो जाएगा। तो ये है ऑइंटमेंट। अब जानते हैं उसके कैरेक्टरिस्टिक्स की, characteristics of an ideal ointment, कि जब आपको आइडियल ऑइंटमेंट कोई बनाना है तो उसके अंदर क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए, क्या प्रॉपर्टीज़ खास होनी चाहिए। तो सबसे पहले it should be chemically and physically stable, कि केमिकली भी स्टेबल रहे, फिजिकली भी स्टेबल रहे, उसके जो फॉर्म्स है वो चेंज ना हो। कि वो सेमी सॉलिड है तो छः महीने तक आप उसको समझो स्टोर करके रखते हैं तो छः महीने तक वो प्रॉपर अपने फिजिकल फॉर्म में ही रहना चाहिए सेमी सॉलिड। और केमिकली कि समझो कि उसके अंदर कोई, कोई केमिकल रिएक्शंस नहीं होनी चाहिए वो छः महीने तक, मतलब कि वो स्टेबल रहना चाहिए जब तक आप उसको यूज़ करते हैं। It should be smooth and free from grittiness, grittiness जैसा नहीं होना चाहिए, स्मूथ होना चाहिए कि इजीली आप, आप समझो कि स्किन के लेयर्स पर अप्लाई करते हैं तो आप जो है उसको स्मूथली अप्लाई कर सके, कोई ग्रिटीनेस जैसा नहीं होना चाहिए, कोई पार्टिकल्स उसके अंदर ऐसे नहीं होने चाहिए कि जो आपके स्किन को इरिटेट करे या फिर स्किन को डैमेज करे। It should melt और soften at body temperature and be easily applied, कि आपका जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो टेम्परेचर पे वो आसानी से क्या हो जाए, मेल्ट हो जाए, साथों साथ सॉफ्ट हो जाए, कि जिससे आसानी से वो स्किन के अंदर के लेयर्स के अंदर एब्जॉर्ब हो सके। The base should be non irritant, कि जब आप ऑइंटमेंट को आपकी स्किन ऊपर अप्लाई करें तो उसके कारण कोई इरिटेशन नहीं होना चाहिए। And should have a no any therapeutic action. Base की कोई एक्शन नहीं होनी चाहिए, बेस सिर्फ बेस का ही काम करना चाहिए। जब उसके अंदर मेडिकेशन ऐड करें तो ही वो मेडिकेटेड OINTMENT कहा जाता है, वरना वो जब प्लेन होता है तब ना ही कोई इसकी थेराप्यूटिक एक्शन होती है और ना ही कोई इरिटेशन करना चाहिए। The medicament should be finely divided and uniformly distribute throughout the base. कि जो भी आप मेडिकामेंट यूज़ करते हैं उसको अच्छे से फाइन पाउडर बना देना चाहिए और उसके बाद प्रॉपर यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहिए आपके बेस के अंदर को। प्रॉपर मिक्सिंग ज़रूरी है कि आपका जो बेस है उसके अंदर जब आप पाउडर ऐड करते हैं कोई भी मेडिसिन्स का, तो प्रॉपर आप उसको मिक्स करिए कि जिससे वो सही से यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। और ये पॉइंट खास कि केमिकली एंड फिजिकली स्टेबल होना चाहिए एंड फ्री फ्रॉम ग्रिटीनेस। तो इतने जो मैंने पॉइंट हाईलाइट किए वो आपके लिए पिन पॉइंट है characteristics of an ideal ointment के अंदर। फिर जानते हैं कि मेडिसिनल यूज़ क्या होते हैं OINTMENT के। तो ointment are use topically for several purposes like protectant. तो प्रोटेक्टेंट के तौर पे कैसे काम करेगा कि protect the, uh, skin and prevent the moisture, protect the skin and prevent the moisture, कि मॉइस्चर को प्रिवेंट करता है, स्किन को साथों साथ प्रोटेक्ट करता है। एंटीसेप्टिक के जैसे antibacterial and anti microbial property provide करता है कि जब आप इसके अंदर ऐसे मेडिकेशन ऐड करते हैं कि जो एंटीसेप्टिक्स है तो वो एंटीबैक्टीरियल का काम करेगा, एंटी माइक्रोबियल काम करेगा। इमोलिएंट के तौर पे स्किन को सॉफ्ट करेगा, इंक्रीज करेगा उसका moisture level, soothing action provide करेगा आपके स्किन के ऊपर। तो ये खास याद रखिए। उसके बाद चौथा पॉइंट आप देखें तो एंटी प्रूरिटिक, मतलब कि एंटी ईच ड्रग कि prevent the and treat the allergy. कि एलर्जी के कारण जो रैशेस हो जाते हैं, ईचिंग होती है स्किन के ऊपर, एक्जिमा जैसा हो जाता है, डर्मेटाइटिस होता है, तो उसके लिए जो मेडिकेटेड हम, अ, OINTMENTS बनाते हैं तो वो एंटी प्रूरिटिक का काम करते हैं। कैटोरोलाइटिक के तौर पे सॉफ्ट करते हैं कैरेटिन को, कि जो मेजर कंपोनेंट है हमारी स्किन का, तो कैरे, कैरोटोलाइटिक के तौर पे काम करता है। एंड एस्ट्रिंजेंट कि जो श्रिंक और कंस्ट्रिक्ट करते हैं बॉडी टिश्यूज़ को। तो ये अलग-अलग मेडिसिनल यूज रहते हैं OINTMENT के। In the case of protective ointment, it serve to protect the skin against the moisture and sun rays and other external factors. कि जैसे आप देखते हैं कि पोविडोन आयोडीन का OINTMENT है 10%, तो उसके ऊपर आप देख सकते हैं कि जो बीटाडीन का जो OINTMENT आता है तो वो एंटीसेप्टिक OINTMENT होता है और वो एंटीसेप्टिक के तौर पे काम करता है।
एंड वो क्या करता है, डिस्ट्रॉय एंड इनहिबिट करता है ग्रोथ ऑफ ए बैक्टीरिया। तो in case of protective ointment, तो प्रोटेक्टिव OINTMENT की हमने बात किया कि स्किन को प्रोटेक्ट करते हैं, मॉइस्चर को प्रिवेंट करते हैं एक्सटर्नल फैक्टर से। फिर जो दूसरे मेडिसिनल यूज़ हम समझे तो frequently bacterial infections are debilitated, a base which has the capacity to either penetrate or destroy and release the medication effectively is therefore desire. कि आपका जो OINTMENT है वो ऐसा होना चाहिए कि उसके अंदर रहे जो भी मेडिकेशन है वो धीरे धीरे रिलीज करवाए और साथों साथ उनका पेनेट्रेशन करवाए आपके स्किन के लेयर्स के अंदर कि जिसके कारण उनकी फार्माकोलॉजिकल एक्शन भी मिले। And ointment use for the emollient effect should be easy to apply. कि ये जो OINTMENT समझो कि सिर्फ आप इमोलिएंट के तौर पे यूज़ करते हैं, मॉइस्चराइज़र के तौर पे काम यूज़ करते हैं, तो इजी टू अप्लाई कर सके, नॉन ग्रीसी होने चाहिए and effectively penetrate the skin, के स्किन के लेयर में पेनेट्रेशन हो सके आसानी से। और ऊपर के पॉइंट में हमने देखा कि रिलीज़ कर सके मेडिकेशंस को इफेक्टिवली, कि उसके अंदर जो हम मेडिकेशन मिक्स करते हैं वो आसानी से वो रिलीज़ करना चाहिए। फिर CLASSIFICATION देखिए हम OINTMENT के, तो OINTMENT टोटल तीन अलग अलग टाइप के बनाए जाते हैं। एक होते हैं एपिडर्मिक, दूसरे होते हैं एंडोडर्मिक और तीसरे होते हैं डायडर्मिक। की जो स्किन के अलग अलग लेयर्स होते हैं, लाइक एपिडर्मिस का जो लेयर है, डर्मिस का जो लेयर है, सब क्यूटेनियस टिश्यूज है, मसल्स वगैरह है। तो ये जो लेयर्स होते हैं उसमें से प्रॉपर एब्जॉर्प्शन होना, पेनेट्रेशन होना स्किन के लेयर्स के अंदर वो ज़रूरी है। तो उसी के अकॉर्डिंग टू OINTMENT टोटल तीन टाइप में डिवाइड होता है, एपिडर्मिक, एंडोडर्मिक एंड डायडर्मिक। तो समझते हैं एपिडर्मिक OINTMENT को। तो this ointment are intended to produce their action on the surface of the skin and produce the local effect. ये खास समझिए, लोकल इफेक्ट मतलब कि टॉपिकल एक्शन, कि जो सबसे बाहर का जो लेयर होता है कि जिसको हम एपिडर्मिस कहते हैं, कि जैसे आपने ये प्रीवियस स्लाइड के अंदर देखा कि ये जो एपिडर्मिस लेयर की जो सबसे आउटर लेयर कहा जाता है हमारी ह्यूमन स्किन का, तो जो हम एपिडर्मिक OINTMENTS बनाते हैं वो सबसे बाहर के लेयर पे अप्लाई किए जाते हैं। जैसे कि आप पोविडोन आयोडीन OINTMENT है तो वो जो है वो लोकल एक्शन प्रोवाइड करेगा सबसे बाहर के लेयर्स के ऊपर। They are not absorb, they act as a protective like antiseptics and parasiticides type के एपिडर्मिक OINTMENT. तो उनका एब्जॉर्प्शन नहीं होता एंड सिर्फ वो काम करते हैं एज ए प्रोटेक्टिव का, एज वेल एज एंटीसेप्टिक्स का वो काम करते हैं कि जो एंटीसेप्टिक एंड पैरासाइटिसाइड्स वाले जो OINTMENTS होते हैं वो काम करते हैं।
तो एपिडर्मिक OINTMENTS के अंदर आपको सिर्फ ये पॉइंट खास ध्यान रखना है कि वो लोकल इफेक्ट प्रोवाइड करते हैं, टॉपिकल एक्शंस देंगे। तो ये पिन पॉइंट आपके लिए एमसीक्यू के लिए खास इंपॉर्टेंट रहेंगे एपिडर्मिक ऑइंटमेंट में से, कि जो मैं यहाँ पे हाईलाइट कर रहा हूँ कि स्पेशली एंटीसेप्टिक एंड पैरासाइटिसाइड्स के तौर पे वो काम करेंगे और अपने लोकल एक्शन प्रोवाइड करते हैं, टॉपिकल एक्शन प्रोवाइड करते हैं आपके स्किन के सबसे बाहर के लेयर के, जिसको हम कहते हैं एपिडर्मिस। दूसरा है एंडोडर्मिक। तो this ointment are intended to release the medicament that penetrate into the skin. यहाँ पे जो एंडोडर्मिक जो है वो अब एपिडर्मिस से अंदर के लेयर के अंदर पेनेट्रेट होगा, तो पेनेट्रेट इनटू द स्किन ये खास। और क्या पेनेट्रेट करेगा? मेडिकामेंट्स को, कि रिलीज करेगा और साथों साथ मेडिकामेंट को पेनेट्रेशन करवाने का काम करेगा स्किन के अंदर के लेयर्स के अंदर। And they are partially absorb, act as a emollients, stimulants and local irritants के तौर पे वो काम करेंगे। तो ये है एंडोडर्मिक OINTMENTS. फिर डायडर्मिक्स के अंदर समझे तो this ointment are intended to release the medicament, they pass through the skin and produce the systemic effect. कि अब क्या होगा, डायडर्मिक्स के अंदर सभी जो अलग अलग लेयर्स है उसको क्रॉस करके आपका जो मेडिकेशन है वो डायरेक्टली सिस्टेमिक इफेक्ट प्रोवाइड करने के लिए सिस्टेमिक सर्कुलेशन में जाएगा। So absorption of the medication done by the layers of the skin, कि जितने भी लेयर है वो सभी लेयर को पार करके लास्ट तक पहुंचेगी ये डायडर्मिक टाइप के ऑइंटमेंट। तो यहाँ पे क्या है, ये सिस्टेमिक इफेक्ट प्रोवाइड करते हैं, ये जो है वो पार्शियली एब्जॉर्ब होते हैं, और जो हमने प्रीवियस स्लाइड के अंदर देखा उस तरह से जो एपिडर्मिक है वो टॉपिकल के तौर पे काम करते हैं। ये तीन अलग अलग टाइप के हो गए OINTMENTS. फिर बात आती है ऑइंटमेंट BASES की, जो ऑइंटमेंट को प्रिपेयर करने के लिए हम यूज़ करते हैं कि जैसे कोई भी डोजेस फॉर्म के अंदर दो इंग्रेडिएंट होता है, एक होता है ड्रग और दूसरे होते हैं एक्सिपिएंट्स। तो जो एक्सिपिएंट्स है वो है हमारे ये ऑइंटमेंट बेस के। ड्रग तो है ही हमारे पास, बट जब एक्सिपिएंट यूज़ होता है तब कोई तैयार होता है डोजेस फॉर्म। तो जब हमें OINTMENT डोजेस फॉर्म तैयार करना है तो उस वक्त ज़रूरत पड़ती है ड्रग की और साथ ही साथ एक्सिपिएंट। तो एक्सिपिएंट के तौर पे है ये बेस, कि समझो कि आप ये पेट्रोलियम जेली को यूज़ करते तो वो एक्सिपिएंट हो जाएगा। ड्रग समझो कि मैं कोई लेता हूँ, पोविडोन आयोडीन का ऑइंटमेंट बनाना है तो मैं वो इंग्रेडिएंट्स ले लेता हूँ एज अ ड्रग, तो उसके कारण जो मेरा ऑइंटमेंट बनेगा वो कहा जाएगा पोविडोन आयोडीन ऑइंटमेंट। उसी तरह से वाइट फील्ड ऑइंटमेंट में बना रहा हूँ तो उसके अंदर टेन परसेंट जितना, नाइन परसेंट जितना हो जाएगा Benzoic acid and salicylic acid, और बाकी का मैं यूज़ करूँगा ये इमल्सिफाइंग BASES. तो BASES का खास इंपॉर्टेंट है किसी भी OINTMENT के अंदर, तो जो वेहिकल का काम करते हैं कि सर्व एज अ कैरियर और व्हीकल फॉर द मेडिकामेंट, और उसके CLASSIFICATION को हमें डिटेल में सीखना है। एक है oleaginous base, absorption base, water miscible and water soluble. तो ये जो OINTMENT के BASES को हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में सीखेंगे कि जो पार्ट टू रहेगा OINTMENT के बारे में, कि जिसके अंदर ये जो सभी BASES का डिटेल CLASSIFICATION हम सीखेंगे, उसकी एग्जाम्पल और कौन से अलग-अलग टाइप के ये BASES होते हैं कि उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, कैसे वो काम करते हैं, कौन से अलग-अलग OINTMENT ये BASES को यूज़ करके बनाए गए, तो वो सभी को हम सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में ऑफ ए OINTMENT बेस की जो रहेगा part two. So thank you for attending this lecture. PHARMAROCKS के लेक्चर नोट्स आपको PHARMAROCKS के ऐप ऊपर मिल जाएंगे। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड ऐप है तो डाउनलोड करिए एंड्रॉयड एप्लीकेशन, आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.